ये रामलवास गांव की सीम है और यहाँ पर फिलहाल संजू सरपंच इस गांव की सरपंच यहाँ पर फिलहाल मौजूद है हमारे साथ और ये सीम के ऊपर खड़े हैं हम। और इनका सीधा सीधा ऐलान ये है कि इस गांव के अंदर कोई भी पॉलिटिशियंस जो है नहीं आएगा वोट मांगने के लिए जब तक हमारा समाधान नहीं होगा। ये आप ऊपर से जो तस्वीरें देख रहे हैं ये पहाड़ की, इस पहाड़ के अंदर जो है खनन चल रहा है काफी दिनों से, काफी दिनों से नहीं काफी सालों से, और उस चीज का विरोध कर रही हैं ये सरपंच साहब हैं। जी नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
क्या आखिर पूरा मामला क्या है और पॉलिटिशियंस जो है इस गांव के अंदर अलाउड क्यों नहीं है?
देखो जी, हमारा पहाड़ है जो माइनिंग चल रही है उसमें वो अवैध चल रही है और अवैध जल दोहन कर रहे हैं।
अच्छा जी।
उसके लिए गांव वाले ने एक महीने से धरना दे रखा है।
किस जगह पे दे रखे हैं?
ये पहाड़ के सामने ही जी।
पहाड़ के सामने इस रोड पे?
हाँ जी, हाँ जी।
अच्छा।
वो धरना चालू है हमारा अभी एक महीना हो गया हमें बैठे हुए, लेकिन कोई प्रशासन या कोई भी अधिकारी हमारे पास नहीं आया कि हमारी समस्या को सॉर्ट आउट करे।
हाँ। अच्छा जी। अच्छा, समस्या क्या होने लग रही है? अवैध खनन किस तरीके से कुछ बताएंगे?
अवैध खनन जी, पत्थर जी ज, जितनी लेवल से निकालना चाहिए था उससे ज़्यादा नीचे चले गए हैं, जिसके कारण हमारा ज़मीनी जो पानी है वो ऊपर आ गया है।
हाँ।
वो पानी का लेवल ख़राब हो गया है, गांव में आने वाले पानी का लेवल।
हाँ। यानी कि समझ नहीं पाया मैं, थोड़ा स्पष्ट समझाओ, पानी का कौन से पानी का लेवल खराब हो गया?
माइन जो नीचे का पानी है ज़मीन का, हाँ नीचे तक ज़्यादा खुदाई कर दी है, जिससे पानी चवे का पानी ऊपर आ गया है, जिससे हमारे यहाँ आसपास के गांव में जितने भी ये ट्यूबवेल हैं ये सभी ठप हो गए हैं, खराब हो गया है पानी।
हाँ हाँ, जैसे मा, माइनिंग ज्यादा नीचे तक कर दी। हम्म हम्म। तो फिर वहां पर पानी इकट्ठा होने लग रहा है उस पहाड़ के अंदर, यहाँ से रिसा हुआ पानी सीधा उधर जाने लग रहा है, जो मीठा मीठा पानी था वो सारा जा चुका है उधर।
हाँ जी, हाँ पूरे गांव का। हाँ जमीनी पानी वहाँ से, हाँ जी वहाँ जा चुका है और हमारे गांव में पानी नहीं है पीने का।
अच्छा।
सरकार की ओर से कोई भी वाटर सप्लाई की व्यवस्था नहीं है, सभी ट्यूबवेल का पानी पीते हैं।
तो फिर पानी, तो फिर वहां पर पानी इकट्ठा आप बता रहे हैं उस पहाड़ के अंदर जो खुदाई कर रखी है, तो वे पानी इकट्ठा है तो फिर खनन कैसे होने लग रहा है?
हाँ जी। हम्म। उस पानी को निकाल के मोटरों से पाइप से बाहर निकाल देते हैं और फिर हाँ जी खेतों में डाल देते हैं।
खेतों में?
वो गंदे पानी को, बारूद का पानी है वो, उसको पानी बाहर निकाल देते हैं और पत्थर उसके अंदर से निकालते हैं।
यानी कि जो पानी इकट्ठा हो जाता है वहां से पानी निकाला और खेतों में या किसी किस जगह पे डालते हैं पानी?
अवैध जल दोहन। हाँ, उसको निकाल देते हैं। हाँ पत्थर निकाले। हाँ खेतों में ही डाल देते हैं आसपास।
उस जगह पानी डाल देते हैं, फिर उसके अंदर से खुदाई करते हैं।
हाँ। पत्थर निकालते। हाँ जी, हाँ जी।
तो अच्छा, और फिर उसके बाद जो रुकता है तो काम फिर जो पानी जो है यहाँ से उधर जाता रहता है, वो उस खराब पानी को खेतों के अंदर डालते रहते हैं, इससे फसल में
हाँ हाँ जी। हाँ जी, हाँ, जिसके कारण हमारे फसल भी खराब होती है और जिसके कारण हमारे सारे कुएं यहाँ से खराब हो गए जो खोद रखे थे पानी की सिंचाई के लिए, उनका सबका पानी खत्म हो चुका है।
हाँ हाँ। और ब्लास्टिंग से भी कोई समस्या होती है फिर?
ब्लास्टिंग से ये आसपास के घर है सब में तरेड़ आ गई है, नए नए घरों में भी ये दरारें आ जाती हैं।
और कोई भी पॉलिटिशियंस इस सीम से इस तरफ़ अलाउड क्यों नहीं है?
नहीं जी, हम नहीं आने देंगे जब तक हमारी समस्या का समाधान नहीं करेंगे। हम चार साल से हर एक दरवाजे पे जा चुके हैं, दे हर एक टेबल के ऊपर, अधिकारी के ऊपर हम हमारी समस्या रख चुके हैं।
हाँ।
नैना चौटाला जो हमारी वार्डा की विधायक है, उसको भी हम तीन बार मिल चुके हैं, सीएम के पास हम जा चुके हैं, लेकिन किसी ने भी हमारी समस्या नहीं सुनी।
हाँ हाँ। हाँ।
सब ऐसे ही कागज कार्रवाई करके आगे पास कर देते हैं।
हम्म।
लेकिन अब सभी गांव वालों ने धरना जारी कर दिया, जब तक हमारी समस्या का समाधान नहीं होगा हम यही धरना जारी रखेंगे। नहीं हम वोट डालने डालेंगे और नहीं किसी पार्टी के मेंबर को हमारे यहाँ प्रचार के लिए आने देंगे।
अच्छा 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 समाधान नहीं हुआ तो आप वोट नहीं डालोगे।
हाँ जी, नहीं डालेंगे हम, वोटों का बहिष्कार कर रहे हैं पूरा गांव हमारा इकट्ठा होके।
और अभी भी खनन चल रहा है?
खनन कार्य अब हम धरने पे बैठे तब से हमने बंद कर रखा है।
अच्छा रुकवा दिया आप लोगों ने।
हाँ जी, हाँ जी।
और समाधान तो फिर आप लोगों ने कर ही दिया और क्या दिक्कत रहेगी?
फिर भी जी ये हम मान लियो बंद किया जाए और हमारी रॉयल्टी भी इसने नहीं दी है, नहीं तो गांव की रॉयल्टी दी है।
लीगली इसको बंद किया जाए।
और अब दस परसेंट थी जी, वो अब तक इसने एक भी रुपया नहीं दिया है गांव को।
कितनी परसेंट थी रॉयल्टी? अच्छा। अच्छा।
और ये अवैध खनन कर रहे हैं, गांव का पानी खराब कर रहे हैं, अवैध रूप से पत्थर निकाल रहे हैं। जहां तक इसने पत्थर निकालने थे निकाल चुके हैं, अब ये हमारे गांव का अवैध पत्थर निकाल रहा है।
हम्म हम्म। अच्छा कितने फुट एक्स्ट्रा जा चुके हैं नीचे ये? कुछ पता हो तो जानकारी हो तो।
ये जी 160 या 70 फुट के करीब जा चुके हैं।
जो एक्स्ट्रा नीचे जा चुके हैं।
हाँ जी, हाँ जी, अवैध जा चुके हैं।
अच्छा इसके कारण अगर अभी समाधान नहीं हुआ तो यहाँ पर वोटिंग ही नहीं होगी ना कोई पॉलिटिशियन अलाउड होगा।
वोटिंग ही नहीं होगी। नहीं नहीं, हम किसी को अपने गांव में अंदर घुसने ही नहीं देंगे, किसी नेता को।
अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ, और हमारी समस्या का यहाँ सॉर्ट आउट नहीं होगा तो हम सभी लेडीज, सभी गांव वाले प्रधानमंत्री के आवास पर भी जाने का काम कर सकते हैं।
चलिए ये तस्वीरें थी। अगर सॉर्ट आउट नहीं हुआ तो।
हाँ जी, हाँ जी।
ठीक ठीक आपने पहले इतना बड़ा काम कर दिया वोट नहीं डालेंगे वो हो सकता है वो ही यहाँ पे आ जाए।
<laughs> वो तो जी देखो जी उनकी मर्जी है, लेकिन अभी तक हमें तो कोई समस्या सॉर्ट आउट होती दिखाई नहीं दे रही।
हैं?
सब आते हैं चले जाते हैं, पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही।
अच्छा। अच्छा मंजू नाम आपका मंजू।
संजू जी, हाँ जी,
संजू संजू। स, तो ये संजू सरपंच हैं और गांव है ये रामलवास। रामलवास गांव है और ये ये तो जाता पहाड़ की तरफ रास्ता और ये जाता गांव की तरफ। और ये जो आप देख रहे हैं ये देखो बोर्ड दिखाओ इसको। इस बोर्ड से इधर जो ना कोई भी पॉलिटिशियन अलाउड नहीं है। संजू सर संजू फोगाट इनका नाम है और ये किसी को भी गांव में जो है घुसने नहीं देंगे। और अभी आवाज उठा रहे हैं कि अवैध खनन जो पिछले कितने सालों से हो रहा है?
चार सालों से हो रहा है।
चार साल से तो अवैध हो रहा है।
हाँ, अवैध हो रहा है जी,
चार साल से अवैध हो रहा है। और वैसे कितने साल से ब्लास्टिंग हो रही है यहाँ पर?
पंद्रह बीस साल से हो रही है जी।
अच्छा लगभग पंद्रह बीस साल से जो है ना यहाँ पर ब्लास्टिंग हो रही है ऐसा कहना है सरपंच साहिबा का। और ये कह रहे हैं कि अभी जो ना हम जितना सहन करना था उतना कर चुके हैं, अभी आगे हम बर्दाश्त नहीं करेंगे इस चीज़ को। और ये माइनिंग रुकनी चाहिए कागजी तौर पर, लीगल तौर पर इस माइनिंग को रोकना चाहिए। अभी तो इन्होंने लठ के जोर के ऊपर जो ना माइनिंग बंद करवा दी, यहाँ से भगा दिए हैं सभी। लेकिन अभी जो है ये कह रहे हैं कि लीगली तौर के ऊपर जो नहीं ये माइनिंग बंद होनी चाहिए, वरना यहाँ पर चुनाव नहीं होगा, यहाँ से कोई भी किसी भी पार्टी किसी को भी जो है वोट नहीं डालेगा और यहाँ पर जो है ना किसी भी पॉलिटिशियन को आने नहीं देंगे। संजू फोगाट यहाँ पर खड़ी हैं और ये तस्वीरें आपने देखी रामलवास गांव की, आगे पहाड़ की तस्वीरें भी हम आपको दिखाएंगे कि क्या वास्तव में जो है क्या पूरा मसला है, वो जो है पहाड़ में जाकर के आपको सारी तस्वीरें दिखाएंगे। तस्वीरों को शेयर करते हैं, मिलते ही नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, सत्यमेव जयते। कैमरामैन अजय के साथ सुमित चौहान, सर्च Haryana.